नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 9 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की सप्तमी है और वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र शाम सात बज के तीस मिनट तक है, आगे फिर रेवती नक्षत्र है। योग शोभन है दोपहर बाद दो बज के बयालीस मिनट तक, आगे अतिगंड योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन जहां दोपहर दो बज के बयालीस मिनट तक शुभ और योग कारक है, वहीं बाद में ये अच्छे फल नहीं देगा। विशेष करके दोपहर के बाद में कोई बड़ी खरीदारी, कोई महंगे आइटम ना खरीदें आप। करण विष्टि है सुबह आठ बज के तिरपन मिनट तक, आगे बावकरण रहेगा शाम आठ बज के एक मिनट तक, फिर बालवकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के उनतीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से शाम छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट से दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है शाम पांच बज के इकतीस मिनट और छह बज के छब्बीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो इसका परिहार यानी उपाय करें। बहुत ही सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया या पान खा के पांच कदम पीछे चलिए और इस प्रक्रिया के दौरान अपने अपने इष्ट या भगवान श्री राम को अपने हृदय में मानिए, उनसे प्रार्थना कीजिए और यात्रा पे निकल जाइए। यात्रा बहुत ही अच्छी रहेगी, कार्य सिद्ध होगा, कोई परेशानी नहीं होगी। आज का शुभ समय दर्शकों यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बज के बीस मिनट, फिर दोपहर दो बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के पचास मिनट और फिर शाम सात बज के तीस मिनट से नौ बज के तीस मिनट। ये तीनों कालखंड बाकी दिन की अपेक्षा ज्यादा योग कारक शुभ है। अच्छे एफर्ट्स करें तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें, सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों मीन है, यानी चंद्रमा मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को ध्यान रखना है कि आज कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करें, ना ही किसी को पैसा उधार दें। वृष राशि वालों को आर्थिक लाभ हो सकता है, लेकिन ऐसी अपॉर्चुनिटी जब भी आपके सामने आएगी आप डबल माइंडेड रहेंगे। मिथुन राशि वालों को मिलेगा पिता का सपोर्ट और आगे बढ़ने की प्रेरणा। कर्क राशि वाले आज किसी धार्मिक स्थल की यात्रा कर सकते हैं। सिंह राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखें, पेट से संबंधित समस्या आज आपको हो सकती है।
कन्या राशि वाले जो अविवाहित हैं उनको आ सकता है रिश्ते का प्रस्ताव। और तुला राशि वाले ध्यान रखें कि आज किसी से आपका विवाद ना हो जाए, नहीं तो ये जो विवाद है ये बहुत ही लंबा चलेगा, बात बहुत ही लंबी बिगड़ेगी। वृश्चिक राशि वाले छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही शुभ दिन है, किसी कोर्स में एडमिशन लेने का विचार आपको आएगा। धनु राशि वाले आज भीतर से बहुत ज्यादा अकेलापन महसूस करेंगे। और मकर राशि वालों को आज किसी बड़े या विद्वान व्यक्ति की सलाह मिलेगी जो आपका जीवन बदल सकती है। कुंभ राशि वालों को अपने कुटुंब से मिलेगी कोई शुभ सूचना। और मीन राशि वाले आज भ्रमित रहेंगे और मूड स्विंग्स काफी होंगे आपके, तो धैर्य बनाए रखें। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, एक बहुत ही सुंदर श्लोक हमारे भगवत गीता में आता है जिससे जीवन के बारे में आध्यात्मिक अर्थों में और संसारिक अर्थों में बहुत कुछ सीखा जा सकता है। ये श्लोक इस प्रकार है कि यावानर्थ उद्पाने सर्वते संप्लुतोदके तावान सर्वेषु वेदेषु ब्राह्मणस्य विजानत है। इसका अर्थ यह है कि सब ओर से परिपूर्ण जलाशय के प्राप्त हो जाने पर छोटे जलाशय में मनुष्य का जितना प्रयोजन रहता है उतना ही प्रयोजन ब्रह्म को तत्व से जानने वाले ब्रह्मज्ञ का समस्त वेदों, अब यहाँ वेद का अर्थ है शाब्दार्थिक अर्थ, विद धातु से जो बना है इसका अर्थ है ज्ञान या जानकारियां, जो विभिन्न जानकारियां रहती है। तो जो एक बार ब्रह्म को जान गया, तत्व को जान गया, उसकी बाकी जानकारियों में उतनी ही रुचि रह जाती है जितनी रुचि एक पूरे परिपूर्ण समुद्र को, एक पूरे जलाशय को प्राप्त करने के बाद छोटी-छोटी जो वाटर बॉडीज कह लीजिए या जलाशय कह लीजिए, उसमें रुचि रहती है। परमात्मा श्री कृष्ण कहते हैं कि विद्याओं में मैं अध्यात्म विद्या हूं। अध्यात्म विद्या विद्या नाम कहा भी गया है कि सा विद्या विनिर्मुक्ते, यानी जो मुक्त करवा दे वो विद्या है, बाकी सब अविद्या या अज्ञान है। तो जिसे ब्रह्म विद्या या अध्यात्म पथ प्राप्त हो जाए तो उसे किसी प्रकार की विद्या ज्ञान के प्रति, किसी संसारिक चीज के प्रति रुचि नहीं रहती। चीन में कहावत है कि एक आत्म प्रकाशित व्यक्ति यानी जो एनलाइटेंड सोल होती है उसकी एक बात सौ किताबों से ज्यादा अर्थपूर्ण होती है। यही हम गीता जी के संदर्भ में कह सकते हैं, देख सकते हैं कि जो परमात्मा श्री कृष्ण के सात सौ श्लोक हैं वो सभी वेद, पुराण, उपनिषद, स्मृति, इन सब का सार हैं। तो दर्शकों, ये थी आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देंगे और जिन्हें करके आप असफलता अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए जीवन की सफलता और अपने समृद्धि की ओर अग्रसर होंगे, दृढ़ता से, तेज गति से और कॉन्फिडेंस के साथ। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आज आप सुबह ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के लगभग कुष्ठाश्रम जाएं, गेहूं का आटा वहां दान करके आएं और फिर शिवालय में आज आप फलों के रस से अभिषेक करें महादेव का। साथ ही सवा पांच किलो दलिया और सवा किलो गुड़ ये मिलाकर गौ माता को खिला दीजिए। आज भगवान शिव जी को अर्पित की गई ध्वजा आपके लिए भाग्य के द्वार खोल देगी, इसमें कोई संदेह नहीं। ये सारे उपाय आप कीजिए, फिर देखिए आने वाला वर्ष कितना सुंदर रहता है, कितना योगकारक रहता है, महादेव की कैसी कृपा होती है।
ऐसे दर्शकों, जिन लोगों की जन्म पत्रिका में सूर्य ग्रह निर्बल या पाप पीड़ित हो या विपरीत दशा से आपको दग्ध किए हुए हैं, या फिर जिन लोगों को सम्मान नहीं मिलता किसी से, यानी जो अपेक्षित सम्मान आप चाहते हैं समाज से, रिश्तेदारों से, मित्रों से, वो आपको नहीं मिलता, आत्मविश्वास की कमी अगर आपके साथ है, तो ऐसे सभी लोगों को सूर्य ग्रह पत्रिका में कमजोर होते हैं। तो ऐसी स्थिति में आज आप भगवान शिव जी और सूर्य देव की विशिष्ट पूजा करें और इन समस्याओं से बाहर आएं। इसके लिए करना यह है कि आप एक तांबे के बर्तन में गुड़ और एक गुलाबी कपड़े में गेहूं और एक लाल कपड़े में मसूर की दाल, लाल चंदन की माला, ये सारी वस्तुएं लेकर शिवालय जाएं। भगवान शिव जी पर नित्य की तरह गंगाजल, दूध, दही, शहद, शक्कर, घी से अभिषेक करें। उनसे प्रार्थना करें कि आपकी पत्रिका के सूर्य ग्रह के दोष दूर हों। फिर आप सभी जो सामग्री है वो भगवान को अर्पित करें और चार माला इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की जाप करें। ध्यान से समझिएगा मंत्र को। ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य ह्रीं ओम। ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य ह्रीं ओम। चार माला का जाप करें। फिर सोलह माला इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की करें जो कि बीज मंत्र है। ओम ह्राम ह्रीं ह्रोम सह सूर्याय नमः। ओम ह्राम ह्रीं ह्रोम सह सूर्याय नमः। सोलह माला करेंगे। फिर जो आप माला लाए थे वो भगवती को अर्पित कर दे लाल चंदन की, और बाकी जो सामग्री है उसको उठाकर किसी भी पुजारी को, या तो इसी मंदिर के पुजारी या जहां भी आप चाहें उन मंदिर के पुजारी को आप दान करें, तो आपकी जन्म पत्रिका के जो सूर्य हैं, सूर्य ग्रह निश्चित रूप से अनुकूल होंगे, प्रबल होंगे, आपको अच्छा फल देंगे और उनसे संबंधित जो भी दोष थे वो दूर हो जाएंगे। इसके साथ साथ आज दोपहर डेढ़ से ढाई बजे के बीच में यदि आप पांच बिल्व के पौधे किसी मंदिर में लगा देते हैं तो फिर आपको आपकी जन्म पत्रिका में सूर्यदेव उच्च के फल देने लग जाएंगे। इसमें कोई संदेह नहीं है, आप करके देखिए, बहुत बड़ा परिवर्तन जीवन में आएगा। ऐसे ही दर्शकों, आज आप माता सरस्वती की एक विशिष्ट साधना आरंभ कर सकते हैं और अपने भाग्य में सफलता के नए सुलेख लिख सकते हैं। जो भी छात्र छात्राएं अपनी पढ़ाई लिखाई में अड़चने पा रहे हैं, मन भटकता है, पूजा पाठ नहीं होती है, पढ़ाई नहीं होती है, यहाँ वहाँ आपका भ्रमित मन रहता है, तो ऐसी स्थिति में आपको एकाग्रता की कमी होती है। तो उसे दूर करने के लिए, एकाग्रचित होने के लिए, ईश्वर में, भगवान में, साथ साथ पढ़ाई लिखाई में, अपने घर के बड़े लोगों की बताई बातों में मन लगाने के लिए आपको करना यह है कि शाम आठ बज के इक्यावन मिनट से माता सरस्वती का आज आप पूजन आरंभ करें। सबसे पहले भगवती के चित्र या सरस्वती यंत्र का पंचोपचार से पूजन करें। श्वेत पुष्प, श्वेत मिष्टान अर्पित करें, यानी सफेद भोग रहे, सफेद फूल रहे। फिर गुरु गणेश वंदना, यानी अपने गुरु का वंदन करें, गणेश वंदन करें। फिर भगवती सरस्वती से प्रार्थना करें कि वो आपको विद्या और प्रज्ञा दान करें। विद्या यानी आपकी एजुकेशन, पढ़ाई लिखाई, और प्रज्ञा यानी बड़ों की कहना मानना या पूजा पाठ में ध्यान देना, योग प्राणायाम करना, अपने सनातन धर्म पे चलना, ये आपको प्रदान करें और आपके जीवन में जो अड़चने आ रही है उन्हें हटा दें।
फिर आप इस विशिष्ट मंत्र की तीन माला का जाप करें। मंत्र ध्यान से समझिएगा, मंत्र है ओम नमो भगवती सरस्वती परमेश्वरी वागवादिनी मम विद्या देहि भगवती हंसवाहिनी समारूढ़ा बुद्धिम देहि देहि प्रज्ञाम देहि देहि विद्याम देहि देहि परमेश्वरी स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं, मंत्र इस प्रकार है। ओम नमो भगवती सरस्वती परमेश्वरी वागवादिनी मम विद्या देहि भगवती हंसवाहिनी समारूढ़ा बुद्धिम देहि देहि प्रज्ञाम देहि देहि विद्याम देहि देहि परमेश्वरी स्वाहा। इस प्रकार से आप इसका जाप करें और अगर आपने मन वचन कर्म से ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए, सत्य वाचन पर अडिग रहते हुए, यानी आप सत्य बोलेंगे, अपनी नित्य साधना करेंगे और 21 दिन तक तीन माला इसी प्रकार से शाम की शाम करते रहेंगे तो कोई संदेह नहीं है आपकी उच्च क्षमता, जो आपकी अध्ययन क्षमता है, आपकी बुद्धि क्षमता है, आपकी प्रज्ञा है, ये दुगनी तेजी से काम करने लगेगी और जीवन भर भगवती सरस्वती जी का अमोघ आशीर्वाद आपके साथ हमेशा बना रहेगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने की इसे अपने जीवन में उतारेंगे और धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि आप जब हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और मनोकामना अवश्य पूरी हो। साथ ही साथ एक निवेदन है कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में अवश्य कीजिए और साक्षात प्रकट प्रकृति भगवती की सेवा निश्चित रूप से कीजिए। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूँ दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहाँ पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हमें ऐसा क्या करना चाहिए, किन बातों को करना अवॉइड करना चाहिए जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। और इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। अगर आपने हमारे कार्यक्रम को नया ही ज्वाइन किया है या आप नहीं जानते हैं कि आपका मूलांक है कौन सा, तो एक उदाहरण देकर आपको समझाना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 16 यानी कि 16, तो 1 और 6 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 7, तो नंबर 7 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 9 जुलाई 2023। नंबर 9 जो कि मंगल का अंक है, अपने आप में बहुत ही पावरफुल अंक है।
साथ ही साथ ये भी कहा जाता है कि अगर मंगल ग्रह के जो प्रभाव हैं वो अगर पॉजिटिव पड़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है वो बहुत ज़्यादा चंचल होगा, ऊर्जान्वित होगा और बहुत जल्द ही अपने सारे कार्यों को पूरा कर सकता है। लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी नेगेटिव है तो कहीं ना कहीं इसका जो उथल पुथल होता है, वो जो एनर्जीज हैं वो नेगेटिव साइड में जाती हैं और उसकी वजह से कई तरीके की परेशानियां जो हैं व्यक्ति को हो सकती हैं। तो कुल मिलाकर अगर हम कहें कि अगर मंगल को आपको बैलेंस करना है तो एक विशेष कार्य आपको करना होगा। बहुत सारे लोगों को ये गलतफहमी है कि मंगल अगर है तो हम कहीं ना कहीं हनुमान जी की उपासना करने से वो ठीक हो जाएगा। मंगल के साथ हनुमान जी का रिलेशनशिप यही है कि मंगलवार के दिन हनुमान जी का जन्म हुआ था। लेकिन अगर हम मंगल ग्रह को फेवर में करने की बात करें तो उसके लिए आपको किन की उपासना करनी चाहिए? उनके लिए आपको कार्तिकेय जी की, भगवान कार्तिकेय की उपासना करनी चाहिए, जो कि भगवान शिव के पुत्र हैं। और कार्तिकेय जी को साउथ इंडिया में अय्यप्पा भी कहा जाता है। तो कहीं ना कहीं आपको उनकी उपासना करनी चाहिए, उन्हें लाल रंग का सिंदूर प्रदान करना चाहिए, लाल माला और लाल रंग का भोग जो है उन्हें अर्पित करना चाहिए। इसके अलावा महिलाएं जो हैं वो कहीं ना कहीं अपने मंगल को पॉजिटिव रखने के लिए कात्यायनी माँ की उपासना भी कर सकती हैं। तो आइए दोस्तों, आज के कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है ऑर्डिनरीनेस का कार्ड है। आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर आठ और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए, ना ही खुद से और ना ही दूसरों से। कहीं ना कहीं आपके जो आपका परिवार है, आपके अगर अगर आप मैरिड हैं, आपके बच्चे हैं, तो अपने बच्चों से, अपने परिवार से, अपनी वाइफ या हस्बैंड से बहुत ज़्यादा आपको आज एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी है। कहीं ना कहीं आपकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं अगर वो पूरी नहीं होंगी तो वो एंगर आपको आ सकता है। तो आपको क्या कहा जा रहा है कि छोटी छोटी चीज़ें जो आपके पास मौजूद हैं, बहुत सारे लोग उसके लिए तरसते हैं, एक परिवार के लिए, एक कार्य के लिए, भोजन के लिए। तो जो भी कुछ आपके पास अवेलेबल है उसके लिए परमात्मा का धन्यवाद दें और छोटी-छोटी चीज़ों पर खुश होने का प्रयास करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, रिसेप्टिविटी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज का आपका दिन बहुत अच्छा है और ब्रह्मांड की जो डिवाइन एनर्जीज हैं, जो लाइफ फोर्स एनर्जीज है, यूनिवर्सल पावर है, कहीं ना कहीं आज वो आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, आपको रिसीव हो रही हैं। जो भी आपने गुड डीड्स की हैं उसका एक अच्छा परिणाम आज के दिन आपको प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन भी आपको प्राप्त होगी जो कि आपके व्यवसाय या आपके कार्य से रिलेटेड होगी। कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है, बहुत कुछ आपको मिलने वाला है, तो भगवान का धन्यवाद कहना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, दो कार्ड्स आए हैं, पहला है कंपैरिजन, दूसरा है सौरो। आपको कहा जा रहा है कि पहली बात तो आपको किसी भी तरीके का अपना कंपैरिजन किसी के साथ भी नहीं करना है, किसी को जज नहीं करना है। कोई भी व्यक्ति अगर आपके पड़ोसी हैं, आपके कलीग हैं, आपके रिश्तेदार हैं, आपके भाई बहन हैं, ओवरऑल वो जो भी कोई ग्रो कर रहे हैं, सक्सेस अगर उनको मिल रही है या वो कोई नया सामान, नई गाड़ी या नया घर खरीद के ला रहे हैं, तो ये उनके अपने गुड डीड्स का नतीजा है। साथ ही साथ कहीं ना कहीं उनका डिवाइन टाइमिंग है उस चीज़ को प्राप्त करने का। ऐसे में आप उनके साथ अपना कंपैरिजन बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि कंपैरिजन जो है वो केवल और केवल आपको दुख ही देगा। सौरों का कार्ड चूंकि आ रहा है, आपको कहा जा रहा है कि आपका जो टैलेंट है वो वैसा टैलेंट किसी और के पास नहीं है। अपने टैलेंट को पहचानिए, अपने आप को आज बिल्कुल भी नेगेटिव मोड में ना जाने दीजिएगा, बल्कि अपने आप को संभालिए, अपने टैलेंट पर भरोसा रखिए और अपने डिवाइन टाइमिंग पर भी कि सही समय आने पर आपको भी बहुत कुछ प्राप्त होगा, बशर्ते कि आज आप इस दुख की ऊर्जा से बाहर निकलें। अगर आपको लग रहा है कि आप अपने आप को नहीं संभाल पा रहे हैं तो आज आप भगवान शिव का जो अभिषेक है वो थोड़ा सा कच्चा दूध मिला लें जल के अंदर, गंगा जल के अंदर, और फिर आप उनका अभिषेक करें तो आपको काफी फायदा होगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, रिसेप्टिविटी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की आपकी ऊर्जाएं बहुत अच्छी हैं, आज के दिन आपको काफ़ी कुछ प्राप्त होने वाला है। जो भी कुछ आप मेहनत कर रहे हैं इतने दिनों से, उसका कहीं ना कहीं एक सकारात्मक रिजल्ट जो है वो आज आपके समक्ष होगा। तो कुल मिला के आज का दिन आपकी ग्रोथ के लिए अच्छा है, आपके करियर के लिए अच्छा है। यहाँ तक कि अगर आप एक विद्यार्थी हैं तो आज आपको बहुत अच्छे से अपनी पढ़ाई जो है वो आज आप कर पाएंगे। आप जो प्राप्त करना चाहते हैं अपनी स्टडीज से, आप जो अगर आप एक व्यवसायी हैं तो अपने व्यवसाय से जो भी कुछ आप प्राप्त करना चाहते हैं, ऐसी अपॉर्चुनिटी आज आपको ज़रूर मिलेगी। आज धन लाभ भी आपको हो सकता है, आपकी बातों को जो है वो अच्छे से लोग समझेंगे, आज आपको तवज्जो देंगे, आज आपसे इम्प्रेस होंगे। तो कुल मिला के आज का दिन अच्छा है, इसका सदुपयोग करें। आइए जानते हैं मूलांक पाँच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक पाँच के लिए हमें कहा जा रहा है, कंडीशनिंग का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आपकी एनर्जीज, आपका टैलेंट ज़बरदस्त है, लेकिन आपके आसपास का जो वातावरण है, आप जहां काम करते हैं या जहां रह रहे हैं जिन लोगों के बीच में, कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा अपने आप को डिफरेंट फील करते हैं या वो लोग आपको थोड़ा डिफरेंट फील कराते हैं, वो आपको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, because आपकी जो पावर है, आपके अंदर जो टैलेंट है, वो उन सबकी समझ से परे है।
तो आप अपने आप को किसी भी तरीके के कंडीशन में मत डालिए कि मैं ये नहीं कर सकती, मैं वो नहीं कर सकती, मुझसे उन्होंने कहा कि मैं मैं इस चीज़ में वीक हूँ तो मैं नहीं कर पा रही हूँ। ये चीज़ों को आज आपको अपने मन से निकालना होगा, इस तरह की कंडीशन से आपको अपने आप को मुक्त करना होगा और अपने असली टैलेंट को पहचान कर आपको आगे बढ़ना होगा। अपने कंडीशंस पर अपनी ज़िंदगी को मत जिए, बल्कि आप अपने टैलेंट पर भरोसा करके अपने जीवन को जिए, क्योंकि आना समय बदल रहा है। देखिए, एक समय पर फ़ोन हुआ ही नहीं करते थे, फिर टाइम आया टेलीफोन का, उसके बाद कुछ टाइम पहले मोबाइल फ़ोन्स आए और अब ये है कि स्मार्टफोन्स हैं। क्या पता आगे आने वाले 10-20 सालों में और क्या परिवर्तन आ जाए। तो जो लोग आज आपके समक्ष हैं वो वो लोग हैं जो कहीं ना कहीं आज में अटके हुए हैं, कंडीशंस में अटके हुए हैं, लेकिन आपका जो टैलेंट है वो आगे आने वाले समय का टैलेंट है। तो अपने आप को यहीं मत रोकिए, अपने आप को कंडीशन में मत डालिए, बल्कि आगे के लिए नई अपॉर्चुनिटीज तलाशिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, कॉम्प्रोमाइज का कार्ड है, आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर छः और आपसे कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको जो भी कोई कार्य करना है वो केवल खुद के लिए नहीं बल्कि सबके भले के लिए सोचकर करना है। आज जो भी कुछ आपके जीवन में होगा, हो सकता है कि वो पूरी तरीके से आपके फेवर का ना हो, लेकिन परमात्मा ऐसा करेंगे जो कि पूरी तरह से न्यायप्रिय होगा, न्यायपूर्ण होगा, सभी को प्रॉपर इंसाफ मिलेगा। इंसाफ मिलने से यहाँ मतलब है कि आपकी ही खुशी नहीं, परमात्मा आज आपके आसपास रहने वाले लोगों की भी और साथ ही साथ आपके साथ काम करने वाले लोगों की, आपसे जुड़े लोगों की भी खुशी देखेंगे। और वो आपसे भी यही करने को कह रहे हैं कि जो भी आप कोई कार्य करें केवल खुद के बारे में ना सोचकर बल्कि अपने आसपास के समाज और राष्ट्र को हित में लेकर करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमको कहा जा रहा है, रिसेप्टिविटी का कार्ड है। कहीं ना कहीं आज की जो एनर्जीज है वो बहुत अच्छी है, बहुत कुछ रिसीव करने की है, क्योंकि ये जो जो कार्ड है ना ये थर्ड टाइम रिपीट हो रहा है आज। और ये कार्ड जिन जिन का भी रिपीट हुआ है वो कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल नंबर्स हैं जिनका रिपीट हो रहा है। तो आपको आज कहा जा रहा है मूलांक सात के जातकों को कि आज का दिन आपका बहुत अच्छा है, काफ़ी कुछ प्राप्त आप कर सकते हैं क्योंकि एनर्जीज ब्रह्मांड की बहुत अच्छी हैं और वो ब्रह्मांड की ऊर्जाएं और तरंगें आपकी एनर्जीज के साथ बहुत अच्छा कोलैबोरेट कर रही है, मैच कर रही है। तो आज के दिन आप बहुत कोई नई जॉब भी प्राप्त कर सकते हैं, कोई नई अपॉर्चुनिटी आगे बढ़ने की आपको मिल सकती है, कोई नया प्रोजेक्ट आपको हासिल हो सकता है। कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है, जो भी कुछ आप प्राप्त करना चाह रहे थे वो आज आपको रिसीव हो सकता है।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 9 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है, ऑर्डिनरीनेस का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर आठ और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन बहुत कोई विशेष कार्य में आपको नहीं रहना है, आपको कहीं पैसे का इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। सामान्य दिन है आज का, बहुत ज़्यादा आपको उम्मीदें नहीं रखनी है। बहुत ज़्यादा आप अगर आप उम्मीदें रखेंगे, एक्सपेक्टेशंस अगर आपकी हाई होंगी तो कहीं ना कहीं आपको फ्रस्ट्रेशन, आपका जो लेवल है वो भी हाई रहने वाला है, क्रोध रह सकता है, क्योंकि जो आपने उम्मीद लगाई थी लोगों से अपने कार्य को बनाने की, आपके कार्य पूर्ण होने की, वो नहीं हो पा रही है। तो आज के दिन बहुत सोच समझ के कोई भी निर्णय लें, बहुत सोच समझ के पैसे का इन्वेस्टमेंट करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। 9 जुलाई 2023 के लिए आज की तारीख भी है 9 और 9 मूलांक की हम बात कर रहे हैं और हमें गाइड किया जा रहा है the master, perfect card of this deck, the master. गुरु कृपा बनी हुई है, अब क्या तो कहा जाए। आज मास्टर की आपकी कृपा आपके ऊपर है। आपके अब मास्टर ज़रूरी नहीं कि आपने दीक्षा ले रखी हो। इस सूक्ष्म जगत में बहुत सारे एसेंडेड मास्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने कभी इस धरती पर जन्म लिया है और आज वो आपके हमारे जैसे लोगों की सहायता के लिए अभी भी सूक्ष्म रूप से हमारे ऊपर अपना आशीर्वाद बनाए रखते हैं। तो कहीं ना कहीं आपके गुरुजन की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, तो किसी प्रकार की चिंता ना करें। जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे स्वाभाविक सी बात उसमें सफलता मिलनी ही मिलनी है। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।